अगर आप कल्पना कर सकते हैं तो उसे हासिल भी कर सकते हैं और अगर आप सपना देख सकते हैं तो उसे पूरा भी कर सकते हैं यदि हम बदलेंगे नहीं तो खुद को कैसे विक्सित करेंगे और यदि हम खुद को विक्सित नहीं करेंगे तो हम क्या चीज हैं अपनी कटिन परिस्तिति में भी खुद को फ्रसाहित बनाके रखिए क्योंकि कटिन परिस्तितियां ही इनसान को सर्वसेस्ट बनाती है प्रत्तेक सुभा जब आप विश्तर छोड़ें तो तीन बार जोर से बोलें मैं कर सकता हूँ, मैं कर सकता हूँ, मैं कर सकता हूँ और इसी सक्रात्मक बिचारों के साथ हर दिन की सुरुवात करें क्योंकि जब आप बहतरण के उम्मिद करते हैं तो आपके मन और मस्तिक्स में भी बहतरण की तरंगे पैदा होती है और आप सर्वस्ष्ट करने के लिए निकल जाते हैं यदि आप सफलता के लिए प्रयास ने कर रहे हैं तो आप असफलता की और बढ़ रहे हैं क्योंकि किसी के लक्स को पाने के लिए प्रयासों की आफसकता होती है हाला कि ये कठिड काम है लेकिन उस कठिड काम को करने का जोखिम उस कठिड काम से कम है जो आप बिना कुछ फ्रयास किये आराम दैक जिन्देगी बिताने में निकालते हैं आप जब भी कोई असंभब दिखने वाला काम करते हैं तो आप इसी प्रकार से कोशिस करें कि आप उस काम में कभी भी असफल ना हो क्योंकि जिन लोगों को सफल होना होता है वो कोई ना कोई रास्ता ढूंडी लेते हैं और जिन लोगों को असफलता में रोना रोना होता है वो भी कोई ना कोई बहाना ढूंडी लेते हैं जो जो असफलता होने से डरते हैं वो कभी भी सफलता का आनन नहीं ले पाते हैं इसलिए हमेशा सकरात्मा की सोचें, क्योंके सकरात्मा का परिणाप हमेशा सकरात्मा की होता है। बिजेता कभी प्रयास करना नहीं छोड़ते हैं आपकी जिन्दगी आपकी सपनों का प्रतिविम होती है आप जैसा चाहते हैं कि आप जीए वैसे ही सपना देखो और फिर उसे साकार करने के लिए प्रयास सुरू कर दो क्यूंकि सफलता का सबसे बड़ा रहस्या आम चीजों को बहतर खास तरीके से करना होता है मैंने ये अनुभव किया है कि जो भी बिजेता होते हैं उनके पास दो चीजे जरूर होती है एक है निश्चित लक्स और दूसरा है उसको पूरा करने के लिए ठोस योजना इसलिए आप अगर अपना जिन्देगी में सफलता पाना चाहते हैं तो पहला है एक निश्चित लक्स बनाईए और दूसरा है उसी लक्स को पूरा करने के लिए ठोस योजना बनाईए अगर आप एक लक्स को योजना के इसाफ से करेंगे तो आपको इस दुनिया में सफलता बनने में कोई भी ताकत रोक नहीं सकता